नमस्कार प्रिये मित्रो फिर एक बार बहुत बहुत स्वागत है डियसार जोन में मित्रो हाथ जोड़कर बोल देना ये तीन शब्द सामने वाला व्यक्ति जो कोई भी है जिससे भी आप प्रेम करते हैं वो आपसे दूर जा रहा हो आपसे नाराज हो बात नहीं करता आपके संबंधों में कोई भी परिशनी चल रही है आपके संबंधों के बीच कोई भी मन मुटाओ चल रहा है आपका प्यार आप से दूर जा रहा है नाराज है इस सरल से उपाय को जो आज हम आपको बताएंगे बहुत सरल उपाय है, बहुत आसानी से आप इसे कर सकते हैं किसी वस्तू की आप कोई आवश्यक्ता नहीं है आप घर में बैठे बैठे ही इस उपाय को कर सकते हैं ना आपने कहीं बाहर निकलना है ना कुछ और करना है बस एकांत में ये उपाय कर लेना है और जिस व्यक्ति के लिए आप इसे कर देना है चाहे वो इस्तरी है या पुरुष्ट पती, पत्मी, प्रेमी, प्रेमी का कोई मित्र किसी के लिए भी इसे कर सकते हैं वो लोट आएगा आपके करीब उसके दिल में आपके लिए इतना प्यार भर जाएगा कि वो आपके अलावा किसी और के बारे में सोचिगा ही नहीं उपाय को पूरे विश्वास, पूरी यकीन जखर है और जो भी इसकी क्रिया मताई जा रही है उसे आप बिलकुल विधीवत पूर्ण कर ले आप देखेंगे कि आपका प्यार आपके सामने होगा जो बात नहीं करता बात करेगा जो नाराज है, खुद आपको आकर मनाएगा उपाय को शुरू करने से फेंदे अपने हाथ मूँ पैट धुए उपाय आप किसी भी दिन कर सकते हैं किसी भी समय कर सकते हैं सनान कर लें, हाथ मूँ पैट धुए एक स्थान पर बैठें, सचता की आरत में कोई भी आसन कपड़ा बिच्छाले बस साफ सुतरा होना चाहिए, धुला हुआ होना चाहिए थोड़ा सा आप कटोरी में या ग्लास में पानी ले लेना है, बहुत अदिक नहीं थोड़ा सा पानी डाले भरना चाहें, भरना है आधा कटोरी, आधा गिलास जैसे भी आपकी छगरें पाने रखें आपने क्या करना है बैठे आप सबसे पहले आप दौनों हाथ जोड़ेंगे नमस्ते की अवस्था में आएंगे पालती मार कर चोकड़ी मार कर आपने बैठना है और बोलें उस विप्ति का जिससे आप प्रेम करते हैं उसका पांच बार नाम में उसके बाद आपने क्या करना है अपने उल्टे हाथ की हतेली में जो भी ग्लास या खटोरी आपने लिया है उसमें अपने सीधे हाथ को हलका सा डुबएं उंगलियों को गिला करें और कुछ बूद हैं उल्टे हाथ पर हतेली पर गिराएं और उसके बाद उस पानी को जमीन पर गिरादें उल्टे हाथ पर गिराकर जमीन पर गिरादें जो भी दो चार बूद आपके हाथ हुएं जब आप उसे गिराएंगे उस समय उस व्यक्ति का फिर नाम लेंगे तीन बार अब आपने क्या करना है जो पानी है उसे दोबारा से इसी प्रकार से लेना है और फिर पानी किराना है तीन बार उस व्यक्ति का नाम लेते हैं बिल्कुल यही क्रिया आपने तीन बार कर लेंगे उसके बाद आप अपने दोनों हाथ जोड़ेंगे पानी को जोड़ेंगे आपने दोनों हाथ फिर से जोड़ने हैं और उसके बाद उसी व्यक्ति को जिसके लिए आप इसे कर रहे हैं उसे समर्ण करते हुए उसे सोचते हुए विचारते हुए जब आप ठीक प्रकार से उसे 5 सेकंड, 10 सेकंड, 15 सेकंड सोचें, अपने अंतरमन में से लेकर आएं उसकी तस्वीर आपको अंदर से दिखाई देने लग जाए आपका वो प्यार आपको नज़र आने लग जाए उसका चेहरा तब आप बोलें ये तीई शब क्राय, अमुक, वश ये आपने 11 बार बोलना है बड़े ध्यान पूर्वक बोलें, 11 बार बोलना है और बोलने से पहले उस ग्यक्ति को शुरू में स्मारणगर 11 बार मंत्र बोलेंगे, अमुक के स्थान पर बोलेंगे उस व्यक्ति का ना जो नाम लेंगे वो आप प्रमुख नाम पहला नाम ही लेंगे जब आप पहले बोल रहे हैं तब भी जब आप अभी बोल रहे हैं तब भी अब आपने कुछ विशेश नहीं करना दोनों हातों को खोल दें नमस्ते की अवस्ता से हट जाएं जो पानी है आपके पास उसे वजिस्तान से उठाएं और आप चाहे तो घर के आंगर में चले जाएं या आप कोई गंबला आको धर में हो उस पर लेकिन काटेदार गंबला ना हो और उसकी मिटी पर या घर से बाहर अंगर में कहीं भी जहां आपका दिल करें आपने अपने उल्टे हाथ की हतेली पर छुलाते हुए वो पानी जो कटोरी में रखा है या ग्लास में रखा है उसे धीरे-धीरे गिराना है और पाँच बार गिराते-गिराते ही उस रखती का नाम लेना है गिराने करते हैं धीरे-धीरे धार बनाएं और गिराते जाएं और पाँच बार अस रखती का नाम लेना है उसके बाद आपने वापस घर के भी तर आ जाना है ये बड़ा ही सरल उपाए है मिद्रो इसमें आपने विशेश कुछ भी नहीं करना और आपका प्यार मातर एक से दो दिन में आप से खुद सारे अपने संबंद अपने रिष्टे ठीक करें अब द्यार ग्यामतरो फिर मुलाकात होगी ऐसे ही बहुत ही खुबसूरत से उपाए के साथ अगली वीडियो में अपना ख्याल रखें खुश रहें नमस्कार